hello दोस्तों, स्वागत है हमारे इस YouTube channel explain only for you. Friends, आज के वीडियो हम सीखने वाले हैं परिमेय संख्याओं के दशमलव का प्रसार सीखेंगे, वो भी हम बेसिक से। तो फ्रेंड्स वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ सके। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने दो सवाल है, ये सत्रह बटा में आठ है, दूसरा है वन बटा में सात है। इसको परिमेय संख्याओं का दशमलव का प्रसार करना है, तो आप कैसे कर सकते हैं, तो चलिए हम करके दिखलाते हैं। थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम पहला को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये सत्रह बटा में आठ है, मतलब आठ से हमको सत्रह को क्या करना है, भाग करना है, ठीक है। तो आठ से हम क्या करेंगे, सत्रह को भाग करेंगे, ठीक है। तो आठ दूना क्या होता है, सत्रह है, सत्रह से अधिक नहीं होना चाहिए, इससे भले से कम होना चाहिए। तो आठ का पहाड़ा कितना बार पढ़ेंगे, तो आठ का पहाड़ा हम दो बार पढ़ेंगे तो आठ दूना का सोलह हो जाएगा, ठीक है। अगर तीन बार पढ़ते हैं तो अतिरिक्त चौबीस हो जाएगा, ये सत्रह से अधिक हो जाए, लेकिन सत्रह से अधिक नहीं होना चाहिए। तो इससे कम होगा तो कितना बार चला जाएगा, तो आठ दूना का सोलह होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम सोलह दे लेंगे। अब क्या करेंगे, इसको माइनस कर देंगे। यहाँ पर एक से एक कट जाएगा और सात में से जब एक सात में से छः जाएगा तो क्या बच जाएगा यहाँ पर, तो एक बच जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब यहाँ पर एक है, यहाँ पर आठ है, तो आठ में तो एक से भाग नहीं जाएगा, तो इसलिए हम यहाँ पर दशमलव देंगे, ठीक है। तो दशमलव देंगे तो यहाँ पर क्या बढ़ जाएगा, तो जीरो बढ़ जाएगा। और आठ के पहाड़ा में दस कितने बार में आएगा, तो आठ दो आठ के पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे तो सोलह हो जाएगा, तो सोलह नहीं लेना है, तो आठ एकम आठ लेंगे, ठीक है। तो आठ एकम आठ लेंगे और माइनस लगा देंगे, ठीक है। तो दस में से आठ जाएगा तो क्या बचेगा, तो दो बचेगा। अब दो है तो फिर हम यहाँ पर क्या बढ़ाएंगे, तो जीरो बढ़ाएंगे, ठीक है। जब जीरो बढ़ाएंगे तो आठ का पहाड़ा पढ़ेंगे तो कितना बार में जाएगा बीस, तो आठ दूना का सोलह। अगर अतिरिक्त चौबीस करते हैं, मतलब आठ का पहाड़ा तीन बार पढ़ते हैं तो चौबीस हो जा रहा है, तो चौबीस को नहीं लेना। तो आठ का पहाड़ा कितना बार पढ़ेंगे, तो दो ही बार पढ़ेंगे आठ का पहाड़ा, तो आठ दूना का सोलह हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर माइनस कर देंगे। अब ये एक एक कट जाएगा, ये हासिल दे देगा जीरो को तो दस बना देगा। यहाँ पर दस में से जब छः जाएगा तो क्या बचेगा यहाँ पर, तो चार बचेगा, ठीक है। और फिर दशमलव, तो दशमलव के बाद एक जीरो यहाँ पर फिर बढ़ाएंगे, ठीक है। अब आठ के पहाड़ा में चालीस कितने बार में आएगा, तो आठ के पहाड़ा में चालीस पाँच बार में आएगा, ठीक है। आठ के पहाड़ा में चालीस पाँच बार में आएगा, तो आठ पाँच चालीस हो जाएगा। अब कर देंगे यहाँ पर माइनस, माइनस मतलब कर देंगे तो ये कट जाएगा। इसका मतलब ये परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार मतलब ये क्या है, शांत है। क्या है ये, शांत है, ठीक है। शांत का मतलब होता है पूरी पूरी कट जाना चाहिए, उसी को हम शांत बोलते हैं। और अशांत उसको बोलते हैं जो पूरी पूरी विभाजित ना हो, मतलब संख्या पूरी पूरी नहीं कटनी चाहिए, उसको हम अशांत बोलते हैं। और शांत जो पूरी पूरी कट जाए उसे शांत बोलते हैं। मतलब परिमेय संख्याओं के प्रसार या दशमलव प्रसार शांत है, हम क्या लिख देंगे, तो शांत लिख देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा पहला सवाल, ठीक है। तो हम अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके।
तो अब देखिए फ्रेंड्स आपके सामने ये दूसरा नंबर सवाल है, इसको भी हम चेक करना है, मतलब परिमेय संख्याओं का दशमलव के प्रसार शांत है अशांत। तो चलिए फ्रेंड्स हम भाग करके देख लेते हैं, ठीक है। तो सात से हमको क्या करना है, एक को भाग देना है, ठीक है। सात से क्या करना है, एक को हमको भाग देना है, तो एक तो नहीं जाएगा, तो इसलिए हम यहाँ पर दशमलव देंगे, ठीक है। तो दशमलव से जीरो नहीं बढ़ेगा, यहाँ पर जीरो हम बढ़ाएंगे फिर दशमलव देंगे, तो अब यहाँ पर क्या आएगा, तो जीरो आएगा, ठीक है। तो अब सात के पहाड़ा में दस कितने बार में आएगा, तो सात के पहाड़ा में तो दस नहीं आएगा। अगर सात के पहाड़ा हम दो बार पढ़ते हैं तो क्या हो जाएगा, तो सात दूना का चौदह हो जाएगा, मतलब ये दस से अधिक हो जा रहा है, तो इसलिए हम सात एकम सात से चलेंगे। तो सात एकम सात यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है, और माइनस कर देंगे तो दस में से सात जाएगा तो क्या बचेगा, तो तीन बचेगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, फिर यहाँ पर जीरो कर देंगे, तो सात के पहाड़ा में तीस तो नहीं आएगा, तो सात के पहाड़ा कितना बार पढ़ेंगे, तो सचुक अट्ठाईस पढ़ेंगे, ठीक है। इससे कम हो जाना चाहिए लेकिन अधिक नहीं हो जाना हो जाना चाहिए। लेकिन अगर देखिए अगर सचुक अट्ठाईस पढ़े तो तीस से कम है अट्ठाईस, ठीक है। अगर सात पाँच पैंतीस पढ़ते हैं तो तीस से पाँच फालतू हो जा रहा है, इसलिए हम सचुक अट्ठाईस लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, अट्ठाईस लेकर यहाँ पर माइनस दे लेंगे और फ्रेंड्स हम घटा देंगे, ये कट जाएगा इसलिए दो दो है, ये तीन हासिल ले देगा जीरो को तो ये दस बना देगा, दस में से आठ जाएगा तो दो बचेगा, ठीक है। दो बचेगा तो फिर यहाँ पर क्या बढ़ा देंगे, तो जीरो बढ़ा देंगे। अब सात के पढ़ा में बीस कितने बार में आएगा, तो सात के पढ़ा में बीस नहीं आता है, तो सात दूना का चौदह लेके देंगे, ठीक है। अगर सत्रह के इक्कीस करते हैं तो बीस से फालतू हो जा रहा है, मतलब अधिक हो जा रहा है, इसलिए हम सात दूना का चौदह करेंगे, ठीक है। और माइनस लगा देंगे तो दो है जीरो है तो दो हासिल दे देगा इसको, तो ये दस बना देगा, और ये एक एक हो जाता है, एक एक कट जाएगा तो दस में से चार जाएगा तो छः बचेगा, ठीक है। ऊपर कर लेते हैं थोड़ा, छः बचेगा तो फिर यहाँ पर जीरो लगा देंगे। जब तक से संख्याएं कटनी नहीं चाहिए तब तक से हम दस मतलब भाग देते चलेंगे, ठीक है। तो सात साठ है तो साठ कितने बार में आएगा, तो साठ तो सात के पढ़ा में तो नहीं आएगा, तो कितने बार में आएगा, तो सात का पढ़ा पढ़ेंगे तो सात का सात, सात दूना चौदह, सत्रह इक्कीस, सौ अट्ठाईस, सात पाँच पैंतीस, सत्रह इक्कीस, सौ अट्ठाईस, सौ चौक सात पाँच पैंतीस, सौ बयालीस, सौ सात आठ छप्पन। अगर सात का पढ़ा हम आठ बार पढ़ते हैं तो छप्पन हो जा रहा है, मतलब हम सात के पढ़ा आठ ही, मतलब सात के पढ़ा आठ बार पढ़ेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो छप्पन हो जाएगा, ठीक है। तो छप्पन हो जाए तो यहाँ पर माइनस दे लेंगे, ये छः है, जब छः हासिल देगा जीरो को तो यह दस बना देगा, दस बना देगा तो ये पाँच हो जाएगा, ये तो पाँच पाँच कट जाएगा, ठीक है। दस में से जब छः जाएगा तो क्या बचेगा, तो चार बचेगा, ठीक है। तो फिर अब चार बचेगा तो यहाँ पर जीरो बढ़ा देना है। अब सात का पढ़ाई कितने बार पढ़ेंगे, तो सात पाँच पैंतीस, अगर सछक बयालीस करते हैं तो चालीस से दो फालतू हो जा रहा है, तो सछक बयालीस नहीं करेंगे हम, सात का पढ़ाई पाँच ही बार पढ़ेंगे, इसलिए चालीस से कम हो जाना चाहिए, इससे अधिक नहीं होना चाहिए। तो सात पाँचे पैंतीस करेंगे, ठीक है। अगर माइनस कर देंगे यहाँ पर, अब जीरो है तो हासिल दे लेगा तो ये दस बना देगा, ये तीन तीन हो जाएगा, तो तीन तीन कट जाएगा, दस में से पाँच जाएगा तो पाँच होगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, फिर हम जीरो बढ़ाएंगे, ठीक है। अब सात का पढ़ा कितना बार पढ़ेंगे, तो सात से उनचास, उनचास करते हैं, अगर सात बार छप्पन करते हैं तो सात का पढ़ा अगर आठ बार पढ़ते हैं तो छप्पन हो जा रहा है, मतलब पचास से छः फालतू हो जा रहा है। तो हम सात का पढ़ा आठ बार ना पढ़कर हम सात का पढ़ा सात बार पढ़ेंगे। सात से क्या हो जाएगा, तो उनचास हो जाएगा, ठीक है। सात से क्या हो जाएगा, तो उनचास हो जाएगा, उनचास होगा तो ये माइनस कर देंगे यहाँ पर, ये कट जाएगा, इसलिए जीरो है तो जीरो को हासिल लगेगा तो ये क्या बना देगा, तो ये दस बना देगा। दस में से जब नौ घटाएंगे तो ये एक हो जाएगा, ठीक है। तो एक होगा तो फिर क्या कर देंगे, जीरो बढ़ा देंगे, ठीक है। अब सात का पढ़ा क्या करेंगे, अब सात का पढ़ा हम पढ़ेंगे कि दस आ जाए, तो दस सात के पढ़ा में तो दस नहीं आएगा, तो इसलिए हम क्या करेंगे, सात एकम सात पढ़ेंगे, ठीक है। मतलब सात का पढ़ा हम क्या करेंगे, सात बार, मतलब सात का पढ़ा एक बार पढ़ेंगे, ठीक है। तो सात का पढ़ा एक बार हम पढ़ते हैं तो सात एकम सात हो जाएगा। अब क्या होगा, सात में से दस में से जब सात जाएगा तो तीन बना देगा, ठीक है, तीन बना देगा। तो फिर हम जीरो लेंगे तो यही संख्याएं बार बार दोहराने लगेगी, मतलब तीस ही दोहराने लगेगा, इसलिए तीस यहाँ पर है, ठीक है, तीस यहाँ पर है तो यही संख्याएं बार बार दोहराने लगेगी, इसलिए यहाँ पर रिपीटेशन बार बार होने लगी, इसलिए दस में सात जाएगा तो तीस हो जाएगा, मतलब यही संख्या उतर गई यहाँ पर, ठीक है। तो ये संख्या हम क्या कहेंगे, तो ये दशमलव प्रसार, ये दशमलव प्रसार, ये दशमलव प्रसार अशांत है। क्या है, ये अशांत है, ठीक है, इसलिए ये बार बार रिपीटेशन हो रहा है, इसका मतलब बार बार दोहराया जा रहा है। तो ये दशमलव प्रसार क्या है, तो अशांत है। तो इस तरह फ्रेंड्स आप दशमलव का प्रसार आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।